Hello dosto, volume study YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आप रेलवे एनटीपीसी परीक्षा 2019-20 की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि मैं इस वीडियो में बताऊंगा NTPC CBT 1 एक ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस के ऑफिशियल अपडेट है। ऑफिशियल सिलेबस के बारे में बताऊंगा कि रेलवे ने जो ऑफिशियल सिलेबस डाला है वो क्या है। तो CBT 1 एग्ज़ाम का ऑफिशियल सिलेबस के बारे में आपको पूरे विस्तार से बताऊंगा और साथ ही ये भी बताऊंगा कि प्रत्येक प्रश्न होगा जो कितने नंबर का होगा CBT 1 के लिए तथा प्रत्येक पार्ट में कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। साथ ही बात करेंगे कि एग्ज़ाम CBT 1 का टाइम ड्यूरेशन क्या रहेगा और नेगेटिव मार्किंग क्या रहेगी। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये रहा मेरे पास Official notification, भारत सरकार, रेल मंत्रालय, रेलवे भर्ती बोर्ड, विस्तृत केंद्रीय रोजगार सूचना CEN एक ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस। तो सबसे पहले ऑफिशियल सिलेबस को देखने के लिए सबसे पहले चलेंगे पैरा नंबर 13 पर। 13 पर ऑफिशियल सिलेबस दिया गया है, पूरे विस्तार से एग्ज़ाम के बारे में बताया गया है कि किस प्रकार की आपकी NTPC CBT 1 exam होने वाली है। तो आइए यहाँ से देखते हैं पैरा नंबर 13, 13.1। 13.1 में लिखा है, प्रथम चरण कंप्यूटर आधारित परीक्षा इस CEN के सभी अधिसूचित पदों के लिए समान होगी। यानी जो CBT 1 का एग्ज़ाम होगा वो सभी श्रेणी की सभी कैटेगरियों की पोस्ट है उनके लिए सभी के लिए समान रहेगा, कॉमन रहेगा। परीक्षा की अवधि की बात करें तो आपको 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा CBT 1 एग्ज़ाम के लिए और इन 90 मिनटों में आपको पूरे 100 क्वेश्चनों को करना पड़ेगा। ये 100 क्वेश्चन है आपको तीन भागों में तीन तीन प्रकार के मिलेंगे, जिसमें सामान्य जागरूकता के 40 क्वेश्चन, गणित के 30 क्वेश्चन और सामान्य बुद्धि और तर्क शक्ति के 30 क्वेश्चन मिलेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन रहेगा आपका एक अंक का रहेगा और टोटल 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 नंबर के रहेंगे और 100 नंबरों के आधार पर ही आपको नॉर्मलाइज स्कोर तैयार करके CBT 2 के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। यहाँ पर PWD उम्मीदवार हैं उनके लिए जो टाइम रहेगा वो 30 मिनट एक्स्ट्रा रहेगा, यानी 120 मिनट का रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट है, उपयुक्त सारणी में दिया गया खंडवार विभाजन केवल सांकेतिक है, वास्तविक प्रश्न पत्र में कुछ परिवर्तन आ सकता है। यानी जो आपको ये टेबल दिख रही है इसमें जो प्रत्येक पार्ट में जो डिवाइडेशन किया गया है क्वेश्चनों का, उस क्वेश्चन में कुछ वेरिएशन आ सकता है पेपर CBT 1 का एग्जाम देते टाइम। यानी सामान्य जागरूकता के जैसे 40 क्वेश्चन हैं तो वहाँ पर एक दो क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकते हैं, 42 45 भी हो सकते हैं और कम भी हो सकते हैं। जैसे गणित के हैं 30 क्वेश्चन तो वहाँ पर 35 भी हो सकते हैं, 32 भी रह सकते हैं और 28 27 भी रह सकते हैं। इसी प्रकार सामान्य बुद्धि तर्क शक्ति के 30 32 क्वेश्चन, कुछ थोड़ा बहुत अंतर वेरिएशन हो सकता है, लेकिन जो टोटल क्वेश्चनों की संख्या आएगी वो आपके 100 ही आएगी, इसमें कोई वेरिएशन नहीं होगा। इसके बाद चलते हैं आगे। कंप्यूटर आधारित परीक्षा प्रथम चरण छटाई स्क्रीन प्रकार का होता है तथा कंप्यूटर आधारित परीक्षा के लिए प्रश्न पत्रों का स्तर सामान्य पदों के लिए निर्धारित शैक्षणिक स्तर के अनुरूप होगा। यानी जो आपकी पोस्ट है, जो आपकी कैटेगरी है, उस कैटेगरी के लिए जो क्वालिफिकेशन है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, उसी के अनुसार उसी स्तर का आपका सी बी टी वन का एग्ज़ाम होगा। प्रथम चरण सी बी टी सामान्यीकृत अंकों का उपयोग उम्मीदवार के मेरिट के आधार पर उन्हें द्वितीय चरण के लिए चयन करने में किया जाएगा। यानी प्रथम जो सी बी टी एग्ज़ाम होगा उसका नॉर्मलाइज स्कोर होगा, वो उसकी मेरिट के आधार पर कैंडिडेट को सी बी टी सेकंड के लिए चुना जाएगा। ऐसे उम्मीदवार जिन्हें कंप्यूटर आधारित परीक्षा के द्वितीय चरण के लिए चयन किया गया हो, वे अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी, अनुसूचित जाति एससी, अनुसूचित जाति जनजाति एसटी या ईडब्ल्यूएस या दिव्यांग भूतपूर्व सैनिक की कोटि या आरक्षण सुविधा का लाभ पा रहे लाभ ले रहे, उन्हें भर्ती प्रक्रिया के अगले सभी चरणों में समुदाय के अंदर ही माना जाएगा। यानी कहने का मतलब यह है कि जिन भी विद्यार्थियों का C B T one C B T one से सिलेक्शन होगा, जिन भी विद्यार्थियों का सी बी टी वन से सिलेक्शन होगा, जिस कैटेगरी में सिलेक्शन होगा सी बी टी टू में उनको उसी कैटेगरी से एग्ज़ाम देनी होगी। यानी जैसे कोई कोई कैंडिडेट एसटी का है और वो यूआर की सीट पर सी बी टी वन में क्वालिफाई हो गया, तो सी बी टी टू में भी एसटी के कैंडिडेट को यूआर की सीट पर ही एग्ज़ाम देनी होगी, यानी यूआर की ही कोटे से उसको एग्ज़ाम देनी होगी। इसके बाद नेक्स्ट है, वस्तुनिष्ठ बहुविकल्पीय प्रकार के होंगे। सभी प्रश्न है जो बहुविकल्पीय प्रकार के होंगे, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे। इसके बाद जो सिलेबस है उसकी बात करते हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं मैथ की, गणित की। इसका सिलेबस है अंक गणित यानी नंबर सिस्टम, बोर्ड मास, दशमलव, भिन्न, लघुत्तम समापवर्तक यानी एलसीएम, महत्तम समापवर्तक यानी एचसीएफ, अनुपात, समानुपात, प्रतिशत, क्षेत्रमिति, समय कार्य, समय और दूरी, सामान्य एवं चक्रवृद्धि ब्याज, लाभ हानि, बीजगणित, ज्यामिति और त्रिकोणमिति, प्रारंभिक संख्या की इत्यादि। तो ये आपका गणित का सिलेबस रहेगा। इसमें से जो भी आपको अच्छी प्रश्नावलियाँ लगती हैं, जो भी टॉपिक आपको अच्छे लगते हैं, उनकी तैयारी आप अच्छे से करिए।
इसके बाद जो रीजनिंग का सिलेबस रहेगा वो इस प्रकार है। अनुरूपता, सामान्य बुद्धि और तर्क शक्ति, अनुरूपता, वर्णानुक्रम संख्या श्रृंखला, कोडिंग डिकोडिंग, गणितीय संक्रियाएं, समानताएं और अंतर, संबंध, विश्लेषणात्मक तर्क, युक्तिवाक्य, बिना क्रम के रखना, जबलिंग, वेन आरेख, पहेली, आंकड़े पर्याप्तता, कथन निष्कर्ष, कथन निर्णय लेना, निर्णय, नक्शा, आलेखों की। इसके बाद बात करते हैं सामान्य जागरूकता यानी जनरल अवेयरनेस पर। तो इसमें है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की महत्वपूर्ण घटनाएँ, खेल जगत से खेल क्रीड़ा, भारत की कला और संस्कृति, भारतीय साहित्य, भारत के स्मारक और स्थान, सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान और जीव विज्ञान दसवीं सीबीएसई तक, भारत का इतिहास, स्वतंत्रता संग्राम, भारत और विश्व की भौतिक, सामाजिक और आर्थिक भूगोल, भारतीय राजनीति, शासन, संविधान, राजनीति प्रणाली, भारत के सामान्य वैज्ञानिक एवं तकनीकी विकास सहित अंतर अंतरिक्ष परमाणु कार्यक्रम, संयुक्त राष्ट्र, अन्य महत्वपूर्ण संगठन, भारत और विश्व के बड़े पैमाने पर पर्यावरण के मुद्दे, कंप्यूटर और कंप्यूटर अनुप्रयोग, सामान्य संक्षिप्तियाँ, भारत में परिवहन प्रणाली, भारतीय अर्थव्यवस्था, भारत और विश्व की प्रसिद्ध हस्तियाँ, ध्वजपोत, विशेष सरकारी कार्यक्रम, भारत की वनस्पति और जीव, भारत के महत्वपूर्ण सरकारी और सार्वजनिक क्षेत्रों के संगठन। तो कुछ इस प्रकार का जनरल अवेयरनेस का सिलेबस रहने वाला है। इसके बाद बात करते हैं विभिन्न पात्रता रखने वाले न्यूनतम प्रतिशत। अनारक्षित के लिए अनारक्षित यानी यूआर के लिए चालीस परसेंट अंक लाना जरूरी है सीबीटी वन में पास होने के लिए। अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के लिए नॉन क्रिमिनल एनसीएल के लिए चाहिए तीस परसेंट, अनुसूचित जाति यानी एसटी के लिए, एससी के लिए चाहिए तीस परसेंट और उस एसटी के लिए चाहिए पच्चीस परसेंट। दिव्यांग और व्यक्तियों के लिए आरक्षित रिक्तियों के लिए दिव्यांग व्यक्तियों के अनुपलब्ध न होने की स्थिति में दिव्यांग उम्मीदवारों की पात्रता में दो परसेंट की छूट प्रदान की जाएगी।